गुलबर्गाश शहर के टिपू सुल्तान चोग बिसाट नवाज बिर्यानी हाउस अलिफ अप्टिकल एंड आई क्लिनिक ओपन हुआ है जिसका इन्योगरेशन मौलाना खासिम बुखारी सहाब खतीबो इमाम जामा मस्जिद संत्रासवाडी के हातों किया गया है इस मौके पर इस्पेशल गेश्ट मौलाना जाकीर एमद रशादी सहाब खतीबो इमाम मस्जिद आईशा टिपू सुल्तान चोग और दिगर कई उल्माई कराम पॉलिटिकल नौन पॉलिटिकल लीडर्स दोस्त अहबाब और फैमिल मेंबर्स यहां मौजूद थे तमाम की मौजूदगी में अलिफ आप्टिकल एंड आई क्लिनिक के प्रोपरेटर जनाब मौम्मद अनवर जुनेदी ने बताया यहां आकों के मुतालिक हर सहुलात मौजूद है और कई मुक्तलिफ ब्रैंड के फ्रेम्स काफी कम प्राइज में दिये जाएंगे सुबा साड़े दस बजे से शाम साड़े दस बजे तक यह आप्टिकल ओपन रहेगा और डॉक्टर दिशा कारवारी MBBS MD अप्तुलमुलाजी हर रोज साड़े चार बजे से नो बजे तक यहां अपना वक्त देंगी अप्तुलम्स काव्ड्मose कर दो झाल आज टिपू सुल्तान चोक आज़त्पूर रोट पे हमारे इमाम हजरत खासिम बुखारी सहाब के हातों से अलीफ जो अप्टिकल के नाम से इफ्तिदा अमल में आई है मैं अल्ला से दौागो हूँ कि अल्ला मेरे अनुवर भई के इस कारोबार में मजीद तरखी दे और आप लोगों के तरो मैं अनुवर भई को और उनके एहले खांदान को मुबारक बाग भी देता हूं कि इन्हों ने बहुत बहुत अच्छा एक इस्टप पीपु सुल्टान चौक पे लिया है मैं को बहुत सा फील होता था कि हागरगा रोड पे और दूसरे कालोणियों में जो हमारे जुरुत के चीज़ों को ओपनिंग होते हैं देखने के बाद मुझे मैसूस होता था कि मेरे आजद पूर रोड पे यहां की लोकालिटी के लिए कौन आगे आएंगा कि कि यहां के लोगों को फैस्लिडिस मिले मैं फिर एक बार इसी जजबे के साथ मैं अनुर्भे का शुकर गुजार कि जब भी आपको अप्टिकल की या आपको चश्मी की जुरत पड़ती है तो जरूर फर्स्ट आप यहीं पर अलिफ में आएं और अपना पूरा वक्त यहां पर दें और आप जब यहां पर सडिस्फाइन होते तो आप जहां भी आप जाना चाह सकते मैं बोलूंगा और मै मैं फिर एक बार आप लोगों के तो अनवर भई को रिक्वेस्ट भी करता हूं कि वह आप फुल टेम आप दें कस्टामर से आप मिले यहां के बेनिफिशरी से आप मिले आप में जो कॉलिटी है मैं बहुत कम लोगों में मैसूस करता हूं मैं ऐसा नहीं कि आपके आज आया अलिफ आप्टिकल के इस्तिता के मौके पे जमा है कुछ देर पहले इसकी इफ्तिता अमल में आई मैं इफ्तिता के मौके पर सबसे पहले अजीज़म मौम्मद अन्वर मिया को दिल के अमीग घहराईयों से मुबारक बादी पेश करता हूं अजीज़म मनि अन्वर सहाब एक बड़े ही मुखलीस मेहनती इनसान के साथ साथ खौन की खिदमत का बड़ा जजबा भी रखते हैं और यह आप्टिकल पैलेस देखें आखें खुदा की एक अधीम निमत है इसकी हिफाज़त इसकी देखबाल क्योंकि ये चीज़ें इनसान को बताओर लाने अमानत के जी है तो इस अमानत का हर इनसान को पुरा पुरा खया लगता है फिर भी जब आखों के कुछ मसाइल जब पैदा होते हैं तो हम डॉक्टरों से जब रुजू होते हैं तो उसके लिए उसकी तश्कीस और उसका मौइना करने के बाद जब किसी इनसान को आइनक लगती है तो बहुत सारे शहर गुलबरगा में ऐसे आप्टिकल्स है लेकिन हमारे इस इस अलाखे में इसके बहुत कमी थी यहांदिल्ल्ह ताला अल्ह ने इस कमी को आज अनवर साहब के जरी इसको पूरा किया तक्मील किया और यही एक बहतरीन इनसान के अंद जब जबा होना चाहिए लाकि हबीब आलहीं सलातु सलाम का फर्मान है खेरुन नास मैं लोगों में सबसे बहतरीन वो है जो दूसरों को फाइदा पहुचा सके जो दूसरों को फाइदा दे तो यकीन ये एक खिदमते खल्क भी है और साथी साथ ये जो दुकान की जो इस्तिता है बहुत अच्छा काम है मैं एक और बाद मैं जनाब अनवर मिया और उनकी तमाम फैमिली को मबारकबादी पेश करता हूँ और लाकी बार गाह में दूा करता हूँ कि मौला तबारु को ताला वो इनके इस कारोबार में अफुप तरफ़की अता फरमाए और इने ऐसे है खिदमत करने का जजबा अता फरमाए अनूरी अर्शी मुहमदी आज बरोज पीर बादनमादे इशा तीवी सक्तोबर बामकाम टीबू सुल्तान चौक पर मेरे अजीज और खास दोस्त जनाब अनूर जुनेदी की अप्टिकल जिसका नाम अलीफ है और अलीफ अप्टिकल का आज हदरत अलाव मौलाना सेयर्श खासी मुहरी साहब किमला के हातों इसका इफ्तिता अमल में लाया गया मैं आपर ये तमाम गुलबर का हेल्लेंस और दीगर सोशल मेडिया के दोस्त और हभाब से बात कहना चाहूंगा कि आले जनाब मौम्मद अन्वर जुनेदी आपकी खास बात ये है कि आपने मुक्तलिफ डॉक्टर्स और सरजन के तहट रहे कर बहुत सारा तजर्वा हासिल किया है और ये आपकी पहली नहीं बलकि कई एक डॉक्टर्स हो या आफ्टिकल्स हो उसमें आपको एक जमाने से कम उमर से एक बहतरी तजर्वा इसमें हासिल है और ये तमाम जो अलिफ आफ्टिकल है उन तमाम तजर्वों का एक निचोड आप इसको कह सकते हैं मैं साथी साथ यहां पर यह भी कहूँगा कि यहां पर ना सिर्फ आपके लिए बहतरीन गौगल्स और चश्मों का एहतेमाम होगा बलकि यहां पर एक माहिर सरजन और डॉक्टर भी होंगे जो कि आपके इलाज और आपके चेकप भी यहां पर करेंगे यानि फुल मिलाकर एक बड़ा से पैकेज आपके लिए यहां पर रखा गया है जब आप अपने आखों को लेकर यहां पर आएंगे तो मैं फिर से एक मरतबा आली जनाब मेरे अजीज अन्वर जुनेदी और उनकी फैमिली और उनके तमान दोस्त और अहबाब का दिल के हमी गहरियों से शुकरिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझे भी मदू किया साथी साथ महमानान को यहां पर बहतरी अंदाज में मदू करते हुए एक बहतरीन अलिफ आप्टिकल जोंके अलिफ से हर चीज की शुरुआत होती है तो इन्शालला ये शुरुआत भी लोगों के फाइदे और लोगों के हख के लिए बहतर सावित होगी असलाम वालेकुं रहमत लाहि वबरकातू हमारे हर दिल अजीज दोस मौम्मद अनवर जुनेदी साथ कया अलिफ आप्टिकल गी अपनिंग है और मैं हमारे पूरे दोस्तों की टीम की जानिफ से उनको औ और अल्हम्दुल्ला बहुत अच्छी सर्विस है और काफी जादा एक्सपीरियेंस वाले हैं और डॉक्टर भी माशाला दिक्षा घरबरी वेल एक्सपीरियेंस डॉक्टर है इन्हों और अहले गुलबरगाफ अपील करता हूं कि आप सब लोग आईए और आके एक बार अबारिक्म और रहमतल्ला आहिए और चैसारा बार अच्छी मोलाना खासीम बुखारी साब और तमाम महमान का मैं अपने अहल खाना के तरफ से शुकरिया अदा करता हूं और तमाम अवाम से मैं गुजारिश करता हूं कि हमें एक मौका दीजिया अपनी खिदमत का हम आपको मायूस नहीं करेंगे आपके लिए हमने तमाम सहुलियात को मौहिया कर रखा है जैसे कि आपकी सर्विस जो भी हो हम फ्री कर देंगे और तमाम हॉस्पिटल के जो भी मामलाद होंगे उसके लिए भी हमने तकरीबन इंतिजाम किया है एक सर्जन माहित जो डॉक्टर दीकशा खरबर आपके लिए हमेशा मौजूद रहेंगे दिन में चार बजे से नौ बजे तक वो आपके लिए अवेलेबल है और वखाया वक्त आपके लिए एक आप्टोमेट्रिस्ट को भी अवेलेबल रखा गया है तो आपको तमाम सहुलियत मिल जाएंगे आखों के मुतालिख इन्शालला यहां पर आपको तमाम खिसम के कमपनी वाले फ्रेम्स ग्लासेस बड़िया से ब्रैंड और संग्लासेस हर चीज़ अवेलेबल मिलेगी यह हमारी एक कोशिश है यहां की पबलिक के लिए ताकि उन्हें तमाम चीज़ें खरीब हो और कहीं जाना आना पड़े जैसे के पहले यहां के लोगों को जाना पड़ता था कहीं जगत सरकल या कहीं दूर कुछ लेडिस को उसमें परेशानी भी होती थी इसलिए हमने एक सहूलियत रख दी है ताकि वो अपने आप आकर खुद अप्रोच कर सकते हैं फ्रेम पसंद कर सकते हैं और एक हमने स्पेशल रूम भी बनवाया है जो परदे का एहतमाम करना चाहते हैं वो परदे के एहतमाम के साथ उन चीज़ों पर गौर कर सकते हैं हमारा अड्रेस है टीपू सुल्तान चौक बिसाइड नवाज बिर्यानी हाउस रिंग रोड गुलबरगा हमारी सर्विसेस का वक्त होगा सुबा दस बज़े से रात में दस बज़े तक आप उस वक्त में कभी भी आकर अपने जरूरियात को बता कर उसका हल मालूम करें